तो hello guys, welcome to my channel Technical Akash Crypto. Guys आज मैं तुम लोगों को बताऊंगा Galxe के अंदर जब किसी एयरड्रॉप को करते हो उस टाइम पे तुम्हें पॉइंट दिया जाता है, वोट्स दिया जाता है या एन एफ टी दिया जाता है। नाइन्टी परसेंट केस में क्या होता है, हम लोगों को फी देना पड़ता है, लेकिन टेन परसेंट गैसलेस होता है। तो गैसलेस को तो छोड़ दो, लेकिन फी देना पड़ता है। उस टाइम पे हमारे सामने दो रास्ता रहता है। एक हो गया हमको जी टोकन से फी को देना पड़ता है या स्मार्ट सेविंग से देना पड़ता है। बेसिकली मैं जी टोकन को लेके एक गाइड वीडियो पूरा स्टेप बाय स्टेप दिया है, तो उसको अगर देखना चाहते हो तो एंड स्क्रीन या वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे देखो, लिंक मिल जाएगा। उधर गाइस मैं बताया कैसे तुम ब्रिज कर पाओगे इथेरियम से जी टोकन के ऊपर, और देखो बी एन बी से भी ब्रिज कर सकते हो, इथेरियम से ज़्यादा फी लगता है, बी एन बी से कम। अब गाइस बात आता है हमारा जो स्मार्ट सेविंग है ये काम कैसे करता है, इसका यूज़ केस क्या है, किस तरह से हम इसके ऊपर फंड लेके आ पाएंगे, तो पूरा दिखाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कैसे ये सब करना है। और इससे पहले तुम लोगों को बता दूं, देखो दोनों में अंतर क्या है, जी टोकन और हमारा स्मार्ट सेविंग। जी टोकन पे अगर तुम एक दिन में दस ट्रांजेक्शन करते हो तुम्हारा फी जाएगा जीरो पॉइंट वन डॉलर। अगर तुम उसी तरह से टेन ट्रांजेक्शन एक दिन में करते हो और स्मार्ट सेविंग से फी को देते हो तुम्हें जाएगा जीरो पॉइंट ट्वेंटी डॉलर। कैसे? क्योंकि स्मार्ट सेविंग के ऊपर zero point zero two fee जाता है और जी टोकन के ऊपर zero point zero one fee जाता है। तो तुम तो बोलोगे भाई जी टोकन तो फिर कम जा रहा है, तो हम क्यों भाई स्मार्ट सेविंग को यूज़ करें। देखो दोनों को तो मैं दिखाने के लिए कर रहा हूँ, लेकिन तुम लोग खुद ही सोच लेना किसको यूज़ करना चाहिए, मैं जब दिखाऊंगा पूरा डिटेल में। अभी देखो तुम लोगों को वेबसाइट में लेके जाता हूँ, ठीक है। ये रहा ऑप्शन, अर्न के ऊपर जाओगे जी टोकन का और स्मार्ट सेविंग का मिल जाएगा, ठीक है। तो हम स्मार्ट सेविंग के ऊपर आते हैं, इधर देखो दिखाता हूँ। इधर हम लोग स्टेक सॉरी डिपॉजिट करेंगे यू एस डी टी या ई टी I दोनों के ऊपर डिपॉजिट करेंगे तो हमको कितना ए पी आई मिलेगा। देखो ten percent sorry ten point sixty six percent A P I मिलेगा यू एस डी टी के ऊपर और ई टी I के ऊपर सिक्स पॉइंट वन मिलेगा। तो हम जब इधर डिपॉजिट करेंगे ना, पर डे हम लोगों को एक रिवॉर्ड के तौर पर इधर मिलता रहेगा, ठीक है। एक छोटा अमाउंट का फंड इधर ऐड होता रहेगा स्मार्ट सेविंग के ऊपर। जैसे हम बैंक में रखते हैं ना पैसा, अगर फिक्स डिपॉजिट पे रखते हैं तो हमें क्या रिटर्न मिलता है मंथली या साल में कुछ रिटर्न मिलता है। उसी तरह से है इधर हम लोग अगर डिपॉजिट करेंगे तो हमको एक रिटर्न मिलेगा जो है ten point sixty six percent U S D T में और ई टी I के ऊपर सिक्स पॉइंट वन परसेंट। तो इधर हम देखो डिपॉजिट का जो ऑप्शन है इधर क्लिक करेंगे। करने के बाद हमारे सामने दो ऑप्शन रहता है, इसको सिलेक्ट करो या इसको सिलेक्ट करो। ये तो हो गया, ये तुम्हारा मर्जी, तुम किस पे करोगे। मैं तो बोलूँगा भाई यू एस डी टी पे करो। सेकंड जो है इधर हम चेन को सिलेक्ट कर सकेंगे, कौन सा चेन के ऊपर हमें ट्रांजेक्शन को करना है। इधर देखो अभी आर्बिट्रम सिलेक्ट है, इधर टच करेंगे तो हमारे सामने ऑप्शन है आ गया E T I, Arbitrum, U S D C, ठीक है। तो बहुत सारा देखो इधर बी एन बी भी है, जो भी मर्जी तुम इधर से यूज़ कर पाओगे। तुम्हारा जिसके ऊपर फंड है या जिसमें तुम्हें लगता है भाई फी कम लगेगा उस हिसाब से तुम अपना मर्जी से यूज़ कर लेना। मैं इधर आर्बिट्रम यूज़ करूँगा। अब देखो मैं बोलूँगा कम से कम फाइव डॉलर इसके ऊपर रखो, क्योंकि ज़्यादा रखोगे तो ज़्यादा पर डे को रिटर्न मिलेगा। एक चीज़ होता है, मैं Galxe का जी टोकन ब्रिज करके यूज़ कर रहा था इतना दिन से, तो मेरे को जितना भी टोकन था ना भाई पूरा का पूरा लगभग ख़त्म हो चुका है। यार मेरा दोस्त लोग जी टोकन सॉरी मेरा जो दोस्त लोग है वो लोग स्मार्ट सेविंग के ऊपर पैसा रख के यूज़ कर रहा था, तो भाई उनको देख रहा हूँ उनका जितना डॉलर था ना भाई ख़त्म ही नहीं हुआ, मेरा भाई ख़त्म हो चुका है पूरा लगभग। इतना टास्क किया मेरा तो ख़त्म हो गया, वो लोग भी इतना टास्क किया भाई ख़त्म ही नहीं हो रहा है, क्योंकि भाई उनको रिटर्न मिल रहा है अच्छा खासा। इधर रिटर्न मिलकर जितना भाई डॉलर था ना उतना ही या थोड़ा कम हो गया, लेकिन उनका है अच्छा खासा। तो इसमें ये वाला फ़ायदा है कि तुमको रिटर्न मिलेगा और तुम यूज़ तो करोगे बट रिटर्न भी मिलेगा, ये चीज़ तो है। अब सो गाइस मैं तुम लोगों को दिखाने के लिए छोटा एक अमाउंट इधर डिपॉजिट करता हूँ, ठीक है। मैं तो मतलब अभी ज़्यादा डिपॉजिट करने वाला था, लेकिन मेरा अभी फ़ोन का कैमरा से रिकॉर्ड हो रहा है इसलिए फ़ोन यूज़ ही नहीं कर पाऊँगा और पीसी में लॉगिन नहीं है। तो चलो डिपॉजिट के ऊपर क्लिक कर देते हैं, इधर इसके ऊपर टिक कर देंगे, उसके बाद कॉन्फर्म करेंगे। अभी मेटामास्क पे एक ट्रांजेक्शन आएगा, हमें कॉन्फर्म कर देना है। तो हमें सिग्नेचर मांग रहा है इधर, हमें कॉन्फर्म कर देना है। सेकेंड चीज़ गाइस, इधर देखो fee zero point zero three लग रहा है, लेकिन Galxe के अंदर लिखा था जीरो पॉइंट ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब इधर कॉन्फर्म कर देते हैं, शायद Galxe वाला खुद भी फी खा सकते हैं, पता नहीं उसके, उन लोगों के ऊपर तो भरोसा ही नहीं होता है भाई इतना। मतलब पहले भाई पूरा फ्री था, जब नया नया मैं इसको देख रहा था उस टाइम पे मैं ज्वाइन किया था भाई, पूरा सब कुछ फ्री में कर सकते थे। अभी भाई दिन ब दिन इतना मतलब घटिया हो रहा है भाई, इसके लिए पैसा दो, उसके लिए पैसा दो भाई, स्कोर खरीदो भाई, स्कोर तुम्हारा एक्सपायर हो जाएगा एक साल में, फिर से फाइव डॉलर दे के खरीदो, पासपोर्ट लो भाई। उसके बाद इन लोगों ने निकाला भाई सब्सक्राइब करो भाई, और क्या निकालेगा। उसके बाद ये लोग क्या बोलेगा पता है भाई, सब्सक्रिप्शन लो वरना तुम यूज़ ही नहीं कर पाओगे, नेटफ्लिक्स की तरह कर देगा भाई, कुछ भी टास्क नहीं कर पाओगे। ऐसा फ्यूचर में हो सकता है भाई कर दे, इनका तो भरोसा ही नहीं है अब भाई। इतना जो लोग नया नया आता है ना, सबके पास तो भाई फंड नहीं होता है, कैसे करेगा। मतलब पहले कोई भी इन्वेस्ट करना नहीं चाहता है, पहले जब आता है जेब से भाई इन्वेस्ट करेगा, बाद में पता चला भाई प्रोजेक्ट स्कैम निकला तो इधर से कमाएगा कुछ, उसके बाद ना इन्वेस्ट करेगा, क्या ही बोलूँ। देखो इधर मैंने डाल दिया, अभी ten point sixty six percent पे अभी ए पी आई मिलेगा। तो गाइस अभी हम लोग क्या करेंगे, एक टास्क को इधर देखो किया है फिफ्टी पॉइंट है, हम क्लेम करके देखेंगे कितना है। देखो गैसलेस नहीं है, ठीक है, मतलब इस पे फी कटेगा। अभी हम लोग क्लेम फिफ्टी पॉइंट इसके ऊपर क्लिक करते हैं। अब देखो क्या होता है। थोड़ा सा टाइम ले रहा है। इधर देख लो वन पॉइंट थर्टी थ्री है, ठीक है, इसको याद रखना कितना है डॉलर अभी, और एक क्लेम होने के बाद कितना रहेगा देखना। देखो लगभग छः सात सेकेंड के बाद ऑटोमेटिकली क्लेम हो चुका है, ठीक है। क्लेम होने के बाद अभी रिफ्रेश करेंगे तो दिख जाएगा। चलो पेज को एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। तो गाइस देखो थर्टी थ्री था, अभी थर्टी टू हो चुका है, ठीक है। जीरो पॉइंट वन अभी कट रहा है, ठीक है, अभी टू भी नहीं कट रहे हैं, कम कट रहा है, लेकिन हमें जो है इधर से वापस मिलेगा, इसी का एक फ़ायदा है। और इधर से चाहे तो देखो विड्रॉ का भी ऑप्शन है, तुम चाहो तो वापस वॉलेट के अंदर विड्रॉ भी कर सकते हो। और गाइस जी टोकन में भी एक अपना फ़ायदा है। उधर क्या होता है कभी कभी ना एकदम जीरो फी कटता है, मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन भी नहीं करता, एकदम जीरो, तो इतना कम कटता है ना, तो वो भी एक फ़ायदा है। तुम लोग एक काम करना, पर्सनली दोनों के यूज़ करके देखना तुमको कौन सा बेस्ट लगता है, ठीक है। इधर फाइव डॉलर इन्वेस्ट करके देखना, दूसरा अगर अकाउंट है तो उसके ऊपर जी टोकन को यूज़ करके देखना, तुमको जो बेटर लगेगा उसके अंदर तुम शिफ्ट हो जाना, ठीक है। और पर्सनली मेरे को तो दोनों अभी देख रहा हूँ मैं भी दोनों को कैसा लगता है, इधर तुम लोगों को डिटेल में बता दिया। फिर भी किसी का अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट पे बता देना मेरे को, किसी को भी कुछ भी दिक्कत है या कुछ भी। और नीचे देखो डिस्क्रिप्शन पे लिंक रहेगा टेलीग्राम ग्रुप का, उधर आओगे तो हमारा जो टीम है, टीम तुमसे बात करेगा अगर कोई दिक्कत वगैरह होता है तो। और मैं हर संडे आके लाइव आता हूँ टेलीग्राम चैनल के अंदर, उधर आके डायरेक्ट मुझसे भी बात कर पाओगे, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक रहेगा टेलीग्राम चैनल का, उधर आके सब्सक्राइब कर दो दोनों चैनल को, एक चैनल है एक ग्रुप है। और वीडियो सॉरी और एक बात, चैनल पे नए हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे नया वीडियो के साथ।